तू बाबूराव के लिए अपना किडनी बेचेगा, अपना आंख बेचेगा। हे देवा, देव दे देव मानुस निकला रे तू देव।
मैं अपनी किडनी की बात नहीं कर रहा हूँ, आपके किडनी और आंखों की बात कर रहा हूँ।
ये मैं चामायला।
ए, बाबू भैया,
बाबू भैया छोड़ना मत इसको, मर्डर कर देना इसका।
ये तेरे को चाकू साला तो मेरे को मारेगा, तो मेरा हाथ पड़ेगा, मेरा किडनी बेचेगा तू।
बाबू भैया, बाबू भैया लग जाएगी। क्या कर रहे हो? देखो मैं आपकी इतनी रिस्पेक्ट करता हूँ, क्या कर रहे हो आप?
अरे तू मेरे को रिस्पेक्ट करता है।
बाबू भैया मर्डर हो जाएगा, मजाक कर रहा था मैं बाबू भैया।
नमस्कार दोस्तों, फिर hera pheri 3 अब कुछ ही दिनों में रिलीज होने वाली है। तो चलिए जानते हैं कि परेश रावल ने इंटरव्यू में क्या खुलासा किया है इस फिल्म को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं। Akshay Kumar, Sunil Shetty और परेश रावल की सुपरहिट कॉमेडी फिल्म hera pheri का तीसरा भाग इन दिनों खूब चर्चा में है। दरअसल इसको लेकर पिछले कई महीनों से चर्चा गर्म में है। जब से फिल्म की अनाउंसमेंट हुई है तब से इस बात पर विवाद चल रहा है कि फिल्म में अक्षय कुमार राजू के किरदार में होंगे या नहीं। लेकिन अब फिल्म का टीजर शूट होने की खबर भी आ चुकी है, जिसमें hera pheri 3 में अक्षय कुमार की मौजूदगी भी कंफर्म हो चुकी है। इतना ही नहीं, इन तीनों की तिकड़ी फिल्म में अब क्या धमाल करने वाली है, इस बात से परेश रावल ने पर्दा उठा दिया है। hera pheri 3 में Akshay Kumar, Paresh Rawal और Sunil Shetty की वही पुरानी तिकड़ी नजर आने वाली है, जिसका फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इतना ही नहीं, पिछले दिनों जब खबर आई थी कि अक्षय कुमार की जगह फिल्म में राजू का रोल kartik aaryan को दिया जा रहा है, तब फैंस नाराज हो गए थे और अक्षय कुमार की फिल्म में वापसी की मांग करने लगे थे, जिसका असर सोशल मीडिया पर भी देखने को मिला था। लेकिन अब कंफर्म है कि फिल्म में अक्षय कुमार भी होंगे और हाल ही में इसका टीजर शूट करने पहुंचे थे, जहां तीनों मेन कैरेक्टर्स के साथ एक फ्रेम में दिखाई दिए थे। एक्टर ने इंटरव्यू में बताया कि इस बार तीनों किरदार विदेश में एक स्कैम में फंसने वाले हैं। खबर है कि kartik aaryan अब इस फिल्म का हिस्सा नहीं है। परेश रावल ने कहा कि पहले अक्षय कुमार और kartik aaryan दोनों ही इस फिल्म में काम करने वाले थे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा है। उन्होंने बताया कि फिल्म में राजू, श्याम और बाबू भैया का किरदार वे तीनों ही निभाते नजर आएंगे और इस बार वह विदेशों में हेराफेरी करते नजर आएंगे। शुरुआत में फिल्म मुंबई में शूट होगी, उसके बाद इसकी कहानी कैरेक्टर्स को विदेशों में ले जाती है, जहां पर अबू धाबी, दुबई और लॉस एंजलिस में स्टोरी आगे बढ़ती है। यानी कि तीनों लोग इस बार दुनिया भर में हेराफेरी करते नजर आएंगे। hera pheri 3 का निर्देशक फरहाद सामजी करेंगे, ऐसा कहा जा रहा है। इससे पहले वे हाउसफुल 4 बच्चन पांडे के लिए हाथ आजमा चुके हैं। Akshay Kumar, Sunil Shetty और परेश रावल की तिकड़ी को फ्रेंचाइजी के पहले दो भागों में बहुत पसंद किया गया था। hera pheri 2000 में आई थी और उसके बाद फिल्म का दूसरा भाग फिर hera pheri 2006 में रिलीज किया गया था। अब लगभग 17 साल के बाद फिल्म का तीसरा भाग बनने जा रहा है। hera pheri 3 के लिए अभी तक किसी एक्ट्रेस का नाम सामने नहीं आया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है hera pheri और फिर hera pheri से भी हटके ये फिल्म होंगी, या हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।